आज के अगर टॉप परफॉर्मर की बात करें तो अगर बात कर लेते हैं, दो मैचेस आज हुए हैं, मैच टू और match three Everest Premier League से।
बिल्कुल
और अगर मैच टू के टॉप परफॉर्मर की यहाँ पे बात करें तो एक नहीं, दो नहीं, बल्कि जी हाँ सात ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने आज लाइमलाइट से हटकर बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है और काफी आप कह सकते हैं लोकल और अनकैप्ड प्लेयर्स हैं जिनका परफॉर्मेंस काबिल तारीफ रहा।
बिल्कुल जरूर, जी हाँ, बिल्कुल
कुछ कैप प्लेयर्स भी हैं लेकिन काफी नए हैं और इन इन सात प्लेयर्स का परफॉर्मेंस इस इस कदर बेहतरीन रहा कि वो पूरी की पूरी मैच पे इम्पैक्ट करता हुआ नजर आया। सिकंदर रजा, जी हाँ सिकंदर रजा जो कि स्टैंड आउट परफॉर्मर रहे हैं, उनके अलावा भी सात ऐसे प्लेयर रहे हैं जो इस जिन्होंने इस मैच में पूरा योगदान दिया इस मैच को, खास करके मैच टू की हम बात कर रहे हैं जिसको नेल बाइटिंग बनाने में, इसलिए वो मैच आखिरी बॉल तक गया और एक चौके के साथ डिसाइड हुआ।
बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल
लेकिन लेकिन अगर सात प्लेयर्स की बात करें जो हमने पिक किए हैं इसमें से, जिनके बारे में हम आपको बताएंगे कि टॉप परफॉर्मर वो किस किस तरह से रहे हैं, तो आइए जानते हैं सबसे पहले प्लेयर नंबर वन के बारे में।
बिल्कुल। और प्लेयर नंबर वन जो सबसे पहले बैटिंग टीम से अगर हम बात करें, जो फर्स्ट बैटिंग हुई थी biratnagar warriors की, अगर वहां से उठाएं तो anil sah, शाह जी हाँ, शाह शाह नहीं शाह, anil sah थे जिन्होंने बत्तीस रन की पारी खेली इकतीस बॉलों में, ऊपर आके उन्होंने बहुत अच्छा साथ निभाया biratnagar warriors का, जिस तरीके जी हाँ कल की तरह ही यहाँ देखने को मिला।
जी जी हाँ, नौ रन पे तीन विकेट गिर गए। बिल्कुल
और फिर से इतनी जल्दी विकेट गिरे, उसके बाद उन्होंने इतने वेटरन प्लेयर के साथ उन्होंने पार्टनरशिप एक बिल्ड बिल्डअप की, कहीं ना कहीं वो बहुत अच्छी वॉच आउट पार्टनरशिप थी biratnagar warriors के लिए।
जी हाँ
खैर, लेकिन anil sah की जो पारी थी, चौकों से सजी हुई, छक्कों से सजी हुई पारी, राइट हैंडेड बैट्समैन, बहुत ही बखूबी उन्होंने chitwan tigers के बॉलर्स की खबर भी ली, लेकिन एक काम और कंपोज इनिंग थी जो कि इकतीस बॉलों में बत्तीस रन बनाकर उन्होंने की।
जी हाँ
बहुत वेटरन प्लेयर के सामने ये इनिंग उनकी ढक गई, लेकिन बहुत बहुत ही अच्छी और valuable inning, important inning Anil Shah के भी बैट से आई।
बिल्कुल जी हाँ, डेढ़ सौ रन तक पहुंचने में जितना हाथ सिकंदर रजा का था उतना ही हाथ anil sah इस प्लेयर का भी आप कह सकते हैं। इकतीस रन काफी क्रूशियल और काफी इंपॉर्टेंट स्टेज पे उन्होंने आके मारे हैं।
बिल्कुल
बात करते हैं प्लेयर नंबर टू की।
बिल्कुल। प्लेयर नंबर टू जिन्होंने जिनसे जब बहुत उम्मीदें थी कि अगर इनको ओवर मिलता, एक ओवर इनको मिलता, वो है सौरभ, जिन्होंने तीस रन मारे उन्नीस बॉलों में, इतनी तेज तरार पारी, लेकिन नाइनटीन्थवा ओवर जो था वो उनको ठीक से मिला नहीं।
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल
अगर वो उनको अगर उसको वो यूटिलाइज कर पाते या उनको मिल जाता तभी तो यूटिलाइज करते, सॉरी उसके लिए, अगर मिलता वो यूटिलाइज करते तो कहीं ना कहीं माफ कीजिएगा biratnagar warriors का स्कोर भी और बड़ा होता, लेकिन उनको मिला नहीं।
बिल्कुल
तीस रन उन्नीस बॉलों में बहुत अच्छी पारी खेली। शुरू में इतने अच्छे नहीं लग रहे थे, शुरू के आठ नौ बॉलों में इतने ठीक नहीं थे, लेकिन लास्ट के दस बॉलों में उन्होंने अपना गियर चेंज किया और मैच के हिसाब से उन्होंने रन मारे।
जी हाँ बिल्कुल
बहुत वेल डन सौरभ, बहुत अच्छा खेले वाकई में।
जी हाँ, बहुत ही शानदार उनकी बैटिंग रही है। स्टार्ट आप कैसे भी करें, अगर आप एंड बेहतरीन कर पाते हैं तो फिर कहीं ना कहीं सेटिस्फैक्शन होती है आपको अपनी बैटिंग से।
बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल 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 सही,
ये तो बात हो गई प्लेयर नंबर टू की। अगर हम यहाँ पे बात करें प्लेयर नंबर थ्री की, वो कौन सी टीम से?
बिल्कुल। अब प्लेयर नंबर थ्री यहाँ देखना है हमें, बॉलिंग टीम जो करा रही थी, जी हाँ, जो फर्स्ट इनिंग जिसकी बॉलिंग हुई, chitwan tigers के बॉलर्स भी उसमें दो थे जो वॉच आउट देखने वाले थे, नंबर थ्री कमल है, जी हाँ, जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं।
जी हाँ जी हाँ, kamal singh है।
चार ओवर में वाकई में राइट आर्म मीडियम है, चार ओवर में उन्नीस रन उन्होंने दिए और दो विकेट उन्होंने निकाले हैं।
जी हाँ,
तो बहुत ही अच्छी बॉलिंग कराई, खिलाने की कोशिश कर रहे थे, बैट्समैन के बॉडी पे डालने की कोशिश कर रहे थे और वाकई में कमाल की बॉलिंग रही है आ, आ, कमल एरी की, तीसरे प्लेयर।
जी हाँ, जी हाँ, और और उनका एक कैच भी मिस हुआ। जी हाँ, उनका एक कैच स्लिप में छूटा कहीं ना कहीं, तो वो भी और विकेट में टैली में वो ऐड कर सकते थे, दो विकेट उनके नाम होते, लेकिन एक बहुत ही बहुत ही जी हाँ बहुत ही रेगुलेशन कैच एक स्लिप में छोड़ दिया गया।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, तीन हो नाम होते, दो उन्होंने ले लिए थे
खैर, लेकिन उनकी बॉलिंग जो है वो काफी शानदार रही और फर्स्ट स्पेल उनका काबिल तारीफ था।
बिल्कुल। और प्लेयर नंबर फोर की अगर हम बात करें तो ये भी बॉलिंग टीम से ही है, फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग chitwan tigers से Sagar, left arm spin, left arm off spin spinner Sagar.
जी हाँ,
भाई जब आ, करा रहे थे तो लग रहा था कि शायद देखिए कहीं यार जितना उनका एक्सपीरियंस नहीं है इतना, कहीं उसमें वो शायद एक दो बॉल इधर उधर कर सकते हैं, लेकिन लेकिन नहीं, उन्होंने ऐसा नहीं किया।
जी हाँ,
आते के साथ ही उन्होंने स्ट्राइक कर दिया और सीधा बैकफुट पे जाके जब कोई भी बैट्समैन जब बैकफुट पे गया तो उन्होंने कोई गलती नहीं करी, स्टंप टू स्टंप बॉल रखी और उसका उन्हें गिफ्ट भी मिला।
बिल्कुल,
जी हाँ, बोनांजा लगा और दो विकेट उन्होंने निकाले हैं सागर ने, लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर, तीन ओवर चौदह रन और दो विकेट उन्होंने निकाले हैं।
जी हाँ,
वाकई शानदार बॉलिंग।
जी हाँ, और कहीं ना कहीं मैं गलत नहीं हूँ तो ये हैट्रिक पे भी थे। जी हाँ, सागर हैट्रिक पे थे एक वक्त पे, तो काफी बेहतरीन बॉलिंग हुई है, स्किड करके बॉल अंदर आ रही थी उनकी, इसीलिए बैकफुट पे जाना बहुत मुश्किल हो रहा था।
बिल्कुल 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 सही कहा आपने, जी हाँ, वाकई में
दोनों प्लेयर बैकफुट पे जाने की कोशिश की और वहां पर क्लीन बोल्ड होते हुए नजर आए और बहुत ही बेहतरीन बॉलिंग सागर की रही है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही,
ये छोटी छोटी चीजें होती हैं जो मैचेस में बड़ी बड़ी चीजों के सामने ठग जाती है, लेकिन इन चीजों के बारे में भी बात करना जरूरी है। सागर का वो स्पेल हो, kamal singh airee का वो स्पेल हो, सोमपाल कामी का वो स्पेल हो, लेकिन ये ये जो प्लेयर्स हैं, सोमपाल कामी तो चलिए नेशनल टीम में काफी बड़े प्लेयर हैं ऑलरेडी, लेकिन इन ये जो प्लेयर्स की हम बात कर रहे हैं ये काफी अभी अनकैप्ड हैं, कुछ नए प्लेयर्स हैं, अभी कुछ अभी अभी डेब्यू हुए हैं, उन प्लेयर्स की परफॉर्मेंस भी आपके सामने लेकर आ रहे हैं।
बिल्कुल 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 वाकई बिल्कुल सही, जी हाँ बिल्कुल जरूर
बात करते हैं अगले प्लेयर के बारे
बिल्कुल। अब यहाँ पे प्लेयर नंबर फाइव है, पर यहाँ अब हमें चलना होगा सेकंड इनिंग में, यानी कि चेजेबल इनिंग, जब चेज शुरू हुआ।
में। जी हाँ, जी हाँ, जब chitwan tigers ने चेस शुरू किया।
बिल्कुल सही। अब पर प्लेयर नंबर फाइव यानी कि ये है देखने वाली बात, और यहाँ से आते हैं शर्की, जी हाँ, bhim sharki, जी हाँ, ये यहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ बिल्कुल।
जी हाँ, बेहतरीन, दस बॉलों में थर्टी। जी आप दस बॉलों में थर्टी कह सकते हैं कि ग्यारहवीं बॉल में तो आउट ही हो गए।
और कहीं ना कहीं इन्होंने सिकंदर रजा, इतने बड़े वेटरन बॉलर, माफ कीजिएगा प्लेयर के ओवर में इन्होंने उस चार चौके उन्होंने मारे थे, जिसमें कि पहले कैच छूटा, जी हाँ, इनका bhim sharki का कैच छोड़ा गया, बहुत ही सिंपल कैच था, उसको छोड़ा गया, लेकिन उसके बाद उसके बाद इन्होंने पूरा फायदा उठाया सिकंदर रजा के फ्रस्ट्रेशन का और उसी में तीन चौके जड़ डाले।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल
अब बहुत ही अच्छे, इनका इंटेंट साफ था, मुझे मारना है, मुझे शुरू के ओवर में टीम को बढ़त दिलानी और कहीं ना कहीं स्कोर हाई कर दिया था इन्होंने, स्कोर हाई कर दिया था।
बिल्कुल बिल्कुल
वाकई में कमाल की स्टार्टिंग कमाल की थी और उनका जो पूरा क्रेडिट है वो कहीं ना कहीं bhim sharki को जाता है।
जी हाँ, तो वो काफी शानदार इनिंग थी, काफी तेज तर्रार इनिंग थी।
बिल्कुल
सिर्फ दस बॉलों में तीस रन उन्होंने स्ट्राइक किए हैं और करीब करीब तीन सौ का स्ट्राइक रेट था उनका। अगर आप आउट होने डिलीवरी को हटा दें, चलिए उसको ऐड भी कर लीजिए, तो, तो भी two seventy five to eighty का स्ट्राइक रेट के साथ उन्होंने काफी इंपॉर्टेंट रन तीस रन निकाले जो आगे जाकर काफी काम आने वाले थे।
बिल्कुल बिल्कुल
प्लेयर नंबर सिक्स,
बिल्कुल। प्लेयर नंबर सिक्स ये बैटिंग टीम से हैं और इनके बारे में तो खैर बात करनी ही होगी।
बिल्कुल
इतनी कंपोज इनिंग, काम इनिंग, कोई डर नहीं, चेहरे पे कोई शिकन नहीं, विकेट गिर रहे हैं, प्लेयर्स जा रहे हैं, लेकिन इनके चेहरे पे तो एक ही रिएक्शन है, आराम से, मैं आराम से खेलूंगा, मैं अपनी टीम को आराम आराम से जिताऊंगा।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल
और इस प्लेयर का नाम है rajesh pulami. जी हाँ, हम इस प्लेयर की बात कर रहे हैं, नए बैट्समैन, बहुत ही अच्छे,
जी हाँ। और यही वो प्लेयर थे जिन्होंने kamal singh airee की बॉल पे कैच छोड़ा था स्लिप में।
बताइए। और इस तरीके से उन्होंने अब रिटर्न गिफ्ट दिया है अपनी टीम को तैंतालीस रन उनतालीस बॉलों में, और उन्होंने बिल्कुल, और थर्ड फोर्थ डाउन तकरीबन वो आए थे और इसी के साथ उन्होंने इतनी जबरदस्त इनिंग खेली।
बिल्कुल जी हाँ,
लास्ट बॉल, जी हाँ, लास्ट ओवर तो थोड़ा मैच फंस गया था कहीं ना कहीं।
जी हाँ, क्योंकि लगातार विकेट गिरे हैं लास्ट में, दो तीन रन के अंदर दो तीन विकेट गिर गए।
बिल्कुल बिल्कुल सही,
उसके बाद वो एक छोर पे खड़े रहे, एक बॉल पे एक रन चाहिए थी, उन्होंने शानदार कवर ड्राइव मार के अपनी टीम को चौका जीत दिला दी।
बिल्कुल जी हाँ,
अब आप सोच रहे होंगे फोर्टी रन मारे, चलिए अच्छा खेला, लेकिन कोई बात नहीं। लेकिन अगर आपने इनिंग उनकी देखी तो थ्रू आउट the inning बहुत ही कंपोज नजर आए उनके।
नहीं वाकई
आप उनके आप सिंगल्स लेने की टेक्निक देखिए, उनके बॉल बैट्स को खेलने की टेक्निक देखिए, स्पिनर को खेलने का जो उनका टेम्परामेंट था वो भी कहीं ना कहीं शानदार था।
वाकई वाकई
जब एक स्पिनर ने सामने वाली तरफ से एक स्पिनर जो थे उन्होंने एक, एक किसी बॉलर को सातवें आठवें नंबर के विकेट को बॉलर को जब बोल्ड किया, वो बैकफुट पे गए, तब वो तुरंत उन्होंने नॉन स्ट्राइक एंड से ही कहा कि आपको इसमें बैकफुट नहीं जाना था, आपको इसको सामने खेलना था।
बिल्कुल जी हाँ।
तो आप देख सकते हैं कि भले ही वो अभी अनकैप्ड प्लेयर है और काफी नए प्लेयर हैं, लेकिन फिर भी उनके अंदर जो टेम्परामेंट है और इंटेंट है वो क्लियर नजर आता है।
और खे वो मैच से ही सीखते हैं, वो इतनी अच्छी वो पारी खेल रहे हैं, अपने प्लेयर्स को देख रहे हैं आसपास, तो सीखते मैच से ही है।
बिल्कुल
और जैसे कि उन्होंने बताया, आपने कहा कि सामने वाले प्लेयर को उन्होंने गलती के बारे में बताया, तो वो गेम को रीड भी अच्छा कर रहे हैं, खाली खेल नहीं रहे हैं, रीड भी अच्छा कर रहे हैं।
जी हाँ, जी हाँ,
तो ये वाकई में rajesh pulami तैंतालीस रन उनतालीस बॉलों में उन्होंने मारे, जीत भी अपनी टीम को, सबसे बड़ी बात, बिल्कुल सही, जीत दिलाई, बहुत जबरदस्त, वाकई में नहीं कमाल,
बिल्कुल सबसे इंपॉर्टेंट बात वही है। जी हाँ, बेहतरीन इनिंग उनकी रही है। उनके शॉट्स हो, उनके सिंगल्स लेने की टेक्निक हो, सही टाइम पे जब उन्हें लगा कि अब प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, उन्होंने दो लगातार सिक्स मार दिए और उसके साथ ही पूरा प्रेशर वहां पे रिलीज कर दिया और बॉल का डिफरेंस भी कहीं ना कहीं कम कर दिया।
बिल्कुल सही जी हाँ,
तो सर अगर देखा जाए तो इस पूरे मैच की मेरी तो सबसे बेहतरीन इनिंग अगर आप कहेंगे किसी परफॉर्मर को चुनना हो तो ये पुलामी ही होंगे।
बिल्कुल जरूर जरूर बिल्कुल बिल्कुल
जबरदस्त परफॉर्मेंस, तैंतालीस not out और उसके बाद विनिंग शॉट भी उन्होंने निकाला जब एक बॉल पे एक रन चाहिए।
बिल्कुल। और इसी के साथ watch out number seven, player number seven की अगर हम बात करें, जी हाँ, बॉलिंग टीम से हैं, जी हाँ, वो बहुतों ने विकेट लिए हैं। एक कहना बहुतों ने विकेट लिए हैं, लेकिन इम्पैक्टफुल अगर आप देखेंगे तो प्रतीश
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल
भाई कमाल के हैं, कहना होगा। चार ओवर में इक्कीस रन दिए हैं, चौदह डॉट बॉल्स हैं, चौदह डॉट बॉल्स, चौबीस बॉलों में चौदह डॉट बॉल्स है।
बिल्कुल
वाकई में कमाल की बॉलिंग कराई है इन्होंने, एक विकेट निकाला है, जबरदस्त। इतने यंग यंग बॉलर्स के लाइन लेंथ रखना, यंग लड़कों के बीच में इतनी ज्यादा डिसिप्लिन होना, ये वाकई में कमाल की बात है, वरना यंग लड़कों में आजकल इतना ज्यादा डिसिप्लिन देखने में बहुत कम मिलता है।
बिल्कुल जी हाँ, बहुत ही शानदार बॉलिंग उनकी रही है। आपने इस पर देखा हो, बहुत ही सही जगह पे वो बॉल डाल रहे थे, विकेट टू विकेट रख रहे थे, बॉडी के आसपास रख रहे थे, स्टंप के आसपास रख रहे थे, इसीलिए एक्स्ट्रास की गुंजाइश बिल्कुल नहीं थी।
वाकई बिल्कुल नहीं
शानदार बॉलिंग उन्होंने कराई। आप देख सकते हैं चौबीस बॉलों में से चौदह बॉल उन्होंने डॉट डाली है, जो कि कहीं ना कहीं दर्शाता है यानी हाफ से ज्यादा, दो ओवर से ज्यादा उन्होंने डॉट बॉल्स निकाली है, जो कि काबिल तारीफ है और बहुत ही शानदार बॉलिंग रही है, इसलिए उनको भी पिक करना जरूरी था क्योंकि उनकी भी एफर्ट की अप्रिसिएशन यहाँ पे होनी चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, जरूर
ये तो बात हो गई पहले मैच के, मैच टू के बारे में सारे प्लेयर्स की। यहाँ पर मेरा तो फेवरेट परफॉर्मर पुलामी ही होगा।
मेरा भी ऑब्वियसली ऑब्वियसली बिल्कुल शानदार शानदार
जी हाँ, बहुत ही शानदार। जी हाँ, ये तो बात हो गई मैच टू की। मैच थ्री की अगर बात करें, जी हाँ, मैच थ्री में इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही,
पहले धड़ाधड़ जो विकेट्स गिरे उसका आप आप विकेट्स की बारिश कह लें चाहे फिर आप पानी की बारिश कह लें, दोनों की वजह से ही इतने ज्यादा प्लेयर्स को परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला।
बिल्कुल बिल्कुल सही, वाकई में जी हाँ,
लेकिन इसमें भी एक प्लेयर है जो कि चमक के उभरे हैं और बहुत ही शानदार, ये भी लेफ्ट आर्मर।
नहीं वाकई
बात कर लेते हैं इनके बारे
बिल्कुल। और वो है दुर्गेश। जी हाँ, दुर्गेश ने तीन इंपॉर्टेंट विकेटें निकाल के दी अपनी टीम को शुरू में ही, शुरू में इतने स्टार्टअप दिलाया और बहुत लेफ्ट आर्मर है, वाकई में कमाल के लेफ्ट आर्मर वैसे ही अच्छे लगते हैं, बहुत सूट करता है लेफ्ट आर्मर्स के, अपने उस रिदम में आते हैं, हाई आर्म एक्शन है, एक्शन अच्छा है, क्लोज रखते हैं अपने हाथ को, ज़्यादा हाथ दूर नहीं जाता, वरना शायद वाइड वाइड इधर उधर जाने का खतरा ज़्यादा रहता है।
में। बिल्कुल जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ,
लेकिन वाकई में कमाल का एक्शन है। और जो उन्होंने माफ कीजिएगा विनोद भंडारी को जो बोल्ड मारा था, जी हाँ, वो वाकई में कमाल का था।
जी बिल्कुल
और जब उन्होंने तीसरा विकेट लिया, वो बॉलिंग बॉल बहुत अच्छी जगह पे टप्पा थी, लेकिन बैट्समैन ने जज गलत किया और स्टंप पे घुस गई और ऑफ स्टंप ले ले उड़े वो तो वाकई में
जी हाँ, जी हाँ। और इसका भी आप कह सकते हैं कि उन्होंने स्टंप पे स्टंप टू स्टंप रखा, इसका भी उन्हें फायदा मिला कि बैट्समैन ने खराब जजमेंट की और उसका जो फायदा है यही होता है स्टंप टू स्टंप बॉल रखने का तरीका।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल। क्या कहते हैं ना, you miss I hit.
जी हाँ, बिल्कुल
बॉलर्स के लिए हमेशा यही होता है, अगर आपने मिस किया मैं हिट कर दूंगा स्टंप।
जी हाँ, और यही कुछ हुआ है। उन्होंने स्टंप टू स्टंप रखने का उनको फायदा मिला, बैट्समैन ने जजमेंट एरर किया और वो क्लीन बोल्ड होते नजर आए।
बहुत बहुत शानदार शानदार।
बहुत ही शानदार पहला वाला विकेट, जबरदस्त कैच आप कह सकते हैं। उसके बाद दो विकेट जो स्टंप उन्होंने उड़ाए हैं, जी हाँ, बहुत ही अच्छी कैच थी।
जी हाँ, शरद वैसीकर ने कैच पकड़ी थी, बहुत अच्छी,
तो कुल मिलाकर तीन विकेट उन्होंने इस मैच में निकाले और बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस उनकी इस मैच में भी रही है।
बहुत अच्छी परफॉर्मेंस वाकई।
और ये मैच पूरा होता तो और इंटरेस्टिंग देखने में हो सकता था।
जी हाँ बिल्कुल।
खैर, फिलहाल इस टॉप परफॉर्मर की वीडियो में इतना है और बस कल जो भी मैचेस होंगे उसके भी टॉप परफॉर्मर्स आपके सामने हम लेकर हाजिर होंगे।
बिल्कुल
आपके हिसाब से इन सारे प्लेयर्स में आपका सबसे बेहतरीन टॉप परफॉर्मर प्लेयर कौन सा है जो कि अनरेटेड है, हिडन है, यंग है या फिर अनकैप्ड है? इनमें से आप एक चूज करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपके हिसाब से सबसे बेहतरीन टॉप परफॉर्मर आपको कौन सा प्लेयर लगा जिसने आपको काफी इंप्रेस किया है आज के मैच में, आज के दोनों मैचेस मिला के।
बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ,
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बने रहिए daily cricket चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, हमारे एफर्ट्स के लिए प्लीज हमें सपोर्ट लगातार ऐसे ही करते रहिए।
जरूर करिए।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बाय।
बाय।